प्रिय विद्यार्थियों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Suresh M S classes में। आज की इस वीडियो में हम प्रकाश का अपवर्तन की परिभाषा चित्र के माध्यम से आसानी से समझेंगे। तो चलिए हम इसकी परिभाषा एक बार पढ़ लेते हैं अच्छे से, उसके बाद इसको हम समझाते हुए आपको चलते हैं। तो प्रकाश का अपवर्तन, इसकी परिभाषा है, जब कोई प्रकाश किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की तरफ झुक जाती है, और यदि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। इसे ही प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। तो इस परिभाषा को हम आपको चित्र के माध्यम से आसानी से समझाएंगे। एग्जाम में आपको चित्र बनाना अनिवार्य है, जिससे आपको अच्छे से नंबर प्राप्त हों। तो चलिए हम चित्र के माध्यम से आपको समझाते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा है, जब कोई प्रकाश किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की तरफ झुक जाती है। तो अब इसको हम इतनी परिभाषा को आपको चित्र के माध्यम से समझाएंगे। तो देखिए, जब कोई प्रकाश किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, सबसे पहले समझ लीजिए विरल माध्यम क्या होता है। विरल माध्यम जैसे वायु, निर्वात, ये सब क्या है, विरल माध्यम होते हैं। और सघन माध्यम क्या होता है, कांच, जल, ये सब क्या होते हैं, सघन माध्यम। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस चित्र में एक आपतित किरण दिख रही है, ये आने वाली प्रकाश किरणें होती हैं, और उसके बाद यहाँ पे अपवर्तित किरण दिख रही है आपको, और ये क्या है, अभिलंब दिख रहा है। तो यहाँ पे और वायु क्या है, विरल माध्यम है, और कांच क्या है, सघन माध्यम है। तो परिभाषा में लिखा है, जब कोई प्रकाश किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, जब कोई प्रकाश किरण विरल माध्यम से, देखिए विरल माध्यम है वायु, विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है। देखिए यहाँ पे विरल माध्यम से कहाँ पहुंच रही है, सघन माध्यम। इधर ये विरल माध्यम है और इधर क्या है, सघन माध्यम है। तो यहाँ पे क्या, कांच क्या है, सघन माध्यम में। तो देखिए लिखा है इसमें, जब कोई प्रकाश किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, देखिए यहाँ पे प्रकाश किरण जो है विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है। देखिए सघन माध्यम में प्रवेश किया और सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की तरफ झुक जाती है। तो देखिए यहाँ पे ये क्या हो रही है, अभिलंब की तरफ क्या हो रही है, झुक रही है। इसको ऐसे सीधा जाना चाहिए था, लेकिन ये क्या हो रही है, यहाँ अभिलंब की तरफ जो है झुक जा रही है। ये क्या है, अभिलंब, ये क्या है, अभिलंब, इसकी तरफ झुक जाती है। तो पहली इतनी परिभाषा यहाँ से क्लियर हुई पहले चित्र से, और, और परिभाषा इस चित्र के माध्यम से क्लियर हो जाएगी। फिर आगे लिखा है, और यदि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। तो देखिए यहाँ पे यदि ये प्रकाश किरण जो है किसी सघन माध्यम से जाती है, सघन माध्यम यहाँ पे क्या है, कांच है। यदि ये प्रकाश किरण किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, यहाँ देखिए वायु क्या है, विरल माध्यम में, विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। देखिए यहाँ पे अभिलंब है, तो इसको जो है इस तरफ आना चाहिए था, ऐसे सीधा जाना चाहिए था, लेकिन ये क्या हो रही है, ये अभिलंब से और दूर जा रही है। यहाँ पे देखिए ये अभिलंब से दूर हट जाती है, इसे ही प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। तो आप एग्जाम में इस चित्र के माध्यम से आसानी से समझकर आप प्रकाश के अपवर्तन की परिभाषा लिख सकते हैं। तो आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।